कानपुर का एक ऐसा मिधावी छात्र जिसका नाम लंदन के हार्वर्ड वर्ल्ट रिकॉर्ड में सबसे छोटे इतिहासकार की रूप में दैच है कानपुर के सुपीरियर आईक्यू वाले यश्वर्धन अब कक्षा 7 से सीधे कक्षा 9 में प्रवेस लेंगे उतरप्रदेश माध्यमिक सक्षा परिशद ने यश्वर्धन के हाई आईक्यू लेवल को देखते हुए यह फैसला लिया है जिलावे द्याले परिक्षा अधिकारी ने बताया कि यश्वर्धन को कक्षा 9 में सीधे प्रवेस के लिए इस कारहले को आदेश प्रदान किये गए हैं सच्चु द्वारा दिये गए निर्देश के क्रब में हस्वर्धन के पिता को दुर्भास पर उक्तु सूचरत दी गई उनके पिता जी कल दिनांग कितने को उपस्थित हुए थे उनसे कहा गया कि जिस विद्ध्याले में उनको प्रवेस लेना हो वो प्रात्रां पत्स देश ताकि उस विद्ध्याले को जो ना प्रवेस हे तो अग्रेतर कारवाई議 कि जासते हैं हमारे तो लाइप में पहली बार इस सफ़ीक बच्षक उनने देखा है बहुत बड़े गवर्व बात इस देख प्रदेश के लिए देश के लिए और इस जनपत के लिए यश वर्टमान में रगुकुल विद्याले कृष्णा नगर में कक्षा साथ के छात्र है साथ ही ग्यारवर्शिय यश वर्धन सिंग अपने यूटूब चैनल के माध्यम से भी स्टूडेंट्स को पढ़ाता है बोड के इस फैसले के बाद यश वर्धन के परिवार और उनके प्रता ने अपनी खुशी जाहिर की और कहा कि हमारे बेटे ने प्रदेश का नाम रौशन किया इनमें सुरू से ही मैं एक बिलक्षर प्रतिवा मैं महसूस कर रहा था और मैं देखता था कि इनकी जो है जो अश्मरण सकती है और किसी चीज को क्लैरिफाई करने का जो एक तौर तरीका है बहुत अलग था शुरू से हीन में वी जएक प्रतिभा थी तो चुकि मुझे दिखती गई वीजा तो मैं सुन प्रतिभा अच्छी ची बुक्स कोचिंग और हर तरीक जो भी ब्योस्था में कर सकता है करने का प्रतिवास मैंने और जब यह आज इस्स्तिति में आ गए कि जह है यह सिविल सर्विस की तयारी करने वाले हमारे बच्चों को, NDA CEDES की तयारी करने वाले बच्चों को जब यह पढ़ाने लगे, तो निश्चे तोर में बहुत अच्छा लगता है कि इतनी कामेज में बहुत अच्छा कारी कर रहे हैं, और हम चाहते थे कि एक कुछ आइसी बेवस्थाएं को आइसी प्रतिभाओं को हम लोग बिक्सित करें जो कम सकम देश को जैसे अधर्णी प्रधान मंत्री मोदी जी देश को विश्व गुरू बनाने की बात कर रहे हैं, तो जब तक हमारे बात प्रतिभाओं हम तयार नहीं करेंगे, तब तक विश्व गुरू ऐसे बनेगा, तो कोशिश एक थी कि विश्व गुरू बनाना है तो बच्चों को तयार करना पड़ेगा, उसी क्रम में आज इनको इस जिस्वती पर खड़ा किया और बहुत अच्छा कारे कर रहे हैं। यश्वर्धन सिंग ने कहा कि ये खुशी की बात है कि मुझे अब साथवी से सीधे नौवी में पढ़ने का मौका मिला है, जो मैंने कभी नहीं सोचा था। वहीं यश्वर्धन ने अपनी पढ़ाई को जानी रखते हुए UPSC में जाने की छब ही जताई। मैं मंमा यह चीजह कयो हैं हैं या चीजह कया हैं ममा ने तभी आंसर देना शुरू किया और मेरा इंटरेस्ट ह्या कि ममा के पर देरे और सिर दीर रऊटा लि उनको पढ़ि वहतार हैं momencie उनको पढ़ फ़र मैंने अपनी इंटरेस्ट का हिसाव्त ऍपने ही खर mantraar मैंने करना शुरू किया कि like civil services का हो गया CAPF का हो गया India CDS का हो गया तो फिर धीरे फिर state PSC वगरा का तो फिर मुझे एक चीज़ समझ में आए कि मैं इन सब के answer दे पा रहा हूं तो फिर जब मुझे लागा कि हां मैं दे सकता हूं तो और मेरे क्योंकि explanation की जो मेरे अंदर feature है कि मैं एक एक लाइन को भी बहुत अछ्छा से किस्प्लें कर सकता हूं तो फर इस वाजे से मैंने थोड़ा सा online lectures record करना शुरू करना शुरू किया और फिर धीर धीर 22 होगा और तब तक तो अ एब पढ़ाना भी शुरू कर दिया था जाके स्कूल के बचों को, कॉलजेस के बचों को, सिवल सर्विसेस की जो तयारी कर रहे हैं, CAPF की तयारी कर रहे हैं, NDS CDS की तयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तयारी कर रहे हैं, मैंने सबको पढ़ाना श्रू किया. फिल्हाल अभी यश्वरधन अपनी यूट्यूब चैनल पर लाखो सस्क्राइबर्स के साथ UPSC, CDS जैसी कई बरिक्षाओं के स्टूडेंट्स को फ्री में कोचिन क्लासेज में पढ़ाने का काम कर रहा है